एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर आपके सामने आये हैं और वो मुद्दा आपको भी उतना ही प्रभावित करता है शायद जितना इस देश के विपक्ष को करता है लेकिन बहुत कुछ बोलने से पहले कुछ तथ हैं यहाँ पर बोल देने जरूरी हैं अभी अ सेशन की समापती हुई है और हिंदुस्तान की राजनीती में पहली बार आजाद हिंदुस्तान के 75 साल की राजनीती में पहली बार सत्ता पक्ष ने सदन का अवरोध किया और सत्ता पक्ष ने सदन नहीं चलने दिया और एक संयुक्त विपक्ष ने एक स्वर में इस सरकार क को घेरा और एक संयुक्त विपक्ष ने JPC की अडानी महा घुटाले पर बात की हम ED जा रहे थे हमारे सांसद 200 सांसदों को 2000 पुलीस पोर्स रोकता है हम संसद में जहां धरना करते हैं वहां पर मार्शल्स आते हैं हमारे माइक बंद कर दिये जाते हैं और विपक्ष की सबसे म राहुल गांदी जी ने साथ फरवरी को सवाल पुछया डानी पर और उनकी आवाज को बंद करने का काम लगा मोधी सरकार को कि वो कर देगी लेकिन असलियत ये है कि जब समूचा विपक्ष एक साथ खड़ा होता है तो सरकार बौखला जाती है राहुल जी के सवालों से ये सरकार बैक फुट पर है और इसी लिए अब हर उस आवाज का दमन करना चाहती है जो खड़े होकर इनसे सवाल पूछेगा एक भी सवाल इनसे अनकंफिटबल पूछ लीजे बेरोजगारी महंगाई आर्थि कासामानता किसानों की दूरदर्शा चीन का अतिक्रमण और सबसे बड़ा मुद्दा अडानी महा घोटाला ये सरकार अब हर उस आवाज का दमन करने को तयार है जो इस तरह के सवाल पूछेगा या तत्यों को सामने लाएगा बड़े बड़े खुलासे हुए हैं चाहे वो अडानी महा घोटाला हो चाहे वो चीन का अतिक्रमण हो मुझे खेद के साथ कहना पड़ता है जब अधिकांश मीडिया को PMO का एक चपरासी वाटसाप के माध्यम से चलाने की जुर्रत करता है तो अल्टरनेट मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया पर खबरे आती हैं आज इस सरकार ने उन आवाजों के भी दमन की बात करी और उसमें आपके जैसे डिजिटल प्लाटफॉर्म्स आपके चैनल्स के डिजिटल प्लाटफॉर्म्स आपके अखबारों के डिजिटल प्लाटफॉर्म्स भी शामिल है IT Amendment Rule इस सरकार ने notify कर दिया है, ये जनवरी में draft निकाला गया था और consultation की बात करी गई थी, कोई व्यापक चर्चा इस पर नहीं हुई, जो stakeholders है, वो संतुष्ट नहीं है उस चर्चा से और उसके बाद भी रातो रात इसको notify कर दिया जाता है, ये IT Amendment Rule तब notify किया जा रहे हैं, ज उसका संग्यान लेना है, तो ऐसी क्या जल्दी है, और अब जो जनवरी में आया था, उसमें fake news के खिलाफ P.I.B. fact check करेगा, अब और भी बड़ी बात कह दी गई है, fake news या misinformation, जो central government के खिलाफ है, उस पर एक independent unit, जो सरकार के अंतरगत रहेगी, body, वो fact check करेगी, सरकार ही कोतवाल है, सरकार ही मुझरिम है, सरकार ही जज है, सरकार ही सब कुछ अपने बारे में करेगी, तो अगर आप कोई सवाल सरकार से उठाते हैं, जो कि असहज है, तो अब Twitter, Facebook, YouTube, WhatsApp, तमाम ऐसे platforms को, सरकार ने अपने आपको एक एक अधिकार दे दिया, एक छतर राज दे दिया है, कि वो उनसे कहकर उस न्यूस को हटा सकते हैं, लेकिन जादा कुछ कहने से पहले सरकार के ट्राक रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं, आपको याद होगा, 2019 में चुनाओ के जस्ट पहले, आप ही के एक साथी ने बहुत बड़ी एक स्टोरी लगाई थी, कि प्रश्तान में बेरोजगारी 35 साल में सबसे उपर है, सरकार की फैक्ट चेक यूनिट ने उसको फेक न्यूस बताया था, और 31 मई को जब मोदी जी शपत ले रहे थे तो एनसेसों ने वो डेटा जारी किया, और 45 साल में सबसे उपर बेरोजगारी थी, तो जिसको आप का काम खुद सरकार ने किया था, फेक न्यूस कहकर, रिपोर्टर्स कलेक्टिव ने एक स्टोरी करी मार्च में, 2022 में और उन्होंने कहा कि आधार जो है, वो मिड़े मील स्कीम के लिए, जो पोशन की स्कीम होती है बच्चों के लिए, वो मैंडेटरी कर दिया जाएगा, सर और कहा कि आधार मैंडेटरी नहीं होगा, अगर वो फेक न्यूस थी, तो आपको ऐसा क्यों करना पड़ा, सवाल सिर्फ इस बात का है, अगर वो फेक न्यूस थी, तो आपको नोटिफिकेशन क्यों जारी करना पड़ा, तीसरी स्टोरी में बताती हूँ, गलवान में हमार और उस खबर को आप इस देश के सामने लाए इस सरकार ने उसको डिनाई किया इसको फेक निउस कहा गया तब तक जब तक बॉडी वापस घर नहीं आने लगी और फिर डिफेंस मिनिस्ट्री को अपनी वेब साइट पर इसकी पुष्टी करनी पड़ी तो हर जो चीज असहज रहेगी उसको आप पहले डिनाई करके फेक निउस कर दीजेगा और उसके बाद उसी पर आक्शन लिया जाएगा मुझे अभी भी याद है यूपी में चीनी आप अपने फोन से हटाया जाए ये खबर चली थी उसको भी बोला गया था फेक निउस है बाद में सब ने देखा क्या हुआ तो मेरा कहना ये है कि जो भी असहज है अगर अब अडानी पर खुलासे होंगे जो की लगातार हो रहे हैं और मैं दुख के साथ भी कहती हूँ और थोड़ा सा अक्शोब के साथ भी कहती हूँ अडानी के खिलाफ जो खुलासे हो रहे है वो mainstream media में नहीं हो रहे हैं आज की तारीख में अगर digital platforms इसको कर रहे हैं अगर social media की fact finding agencies इस पर कर रही है काम उसको भी fake news कहा जाएगा अब हम देश को पूरी तरह से censorship पर ले जा रहे हैं क्योंकि यह जो notification है यह सिर्फ और सिर्फ censorship है इसका और कोई भी परियाई नहीं है इसका मुझे और कोई समझ में नहीं आता है आज मामला राष्ट्य सुरक्षा का है एक चीनी कंपनी अडानी के हर contract में सब contractor है वो दहेज से लेके कांडला, हजीरा, मुंद्रा हर पर्ट में गुसा हुआ है उसको भी fake news बता देंगे उसके भी defense में आ जाएंगे तो सवाल आज यह है कि क्या विपक्ष की आबास को दबाते दबाते सरकार अब स्वचंद मीडिया सरकार अब पूरी तरह से censorship पर उतर आई है और यह जरूरी है कहना और अब यह जो एक बेतुकी बात कही गई fake news against central government अगर ऐसा ही है तो सरकार को आईना भी दिखाना चाहिए भारतिये जनता पार्टी से जादा बड़ी fake news factory दुनिया में कोई नहीं है और fake news के सरगना जितनी भारतिये जनता पार्टी की ITCEL के head और ITCEL के लोग है उनसे बड़े कोई नहीं है लगातार उनका जूट पकड़ा जाता है और हम ही नहीं social media platforms भी उसको verify करते है कि यह manipulated media है यह out of context media है यह fake news है जूट फ्हलाने का काम इस सरकार के मंत्री करते है खुद प्रधान मंत्री जूट बोलते है मैं नहीं पढ़ना चाहती किसी और विवाद में लेकिन यह सच है कि जो विवाद इस समय प्रधान मंत्री की education या किसी चीज़ को लेकर चल रहा है उसका जो bedrock है the issue there is कि वो जूट बोला गया है तो किसकी fake news की बात करेंगे आप एक व्यक्ति प्रशान पटेल है standing council है गौवा का भाजपा का सदस है कर Supreme Court ने उसको बोला कि आप लगातार fake news पहलाते हैं आप माफी मांगिए इसके खिलाब सरकार act करेगी और यह जो rules है इनकी सबसे बड़ी खराबी यह है कि इसमें कोई भी judicial oversight नहीं है आपने platform को बोल दिया platform को हटाना ही पड़ेगा इसमें regulatory mechanism कोई नहीं है और यह भी सच है कि digital platforms ने खुद से आगे बढ़कर एक self-regulatory body बनाई है जैसे कि press council of India है जैसे कि NBSA है TV channels के लिए ऐसी ही एक body उन्होंने भी बनाई है self-regulatory body self-regulatory body बनाने की बात fact checkers के लिए भी चल रही है fact की आपको बड़ी चंता है लेकिन fact checkers को जेल में डालना है तो दिक्कत की बात यह है कि जब सरकार एक हमारे शास्त्रों में कहा गया है निंदक नियरे राखिये सरकार को ना निंदक पसंद है ना निंदा पसंद है ना स्पष्ट बात करने वाले पसंद है आपको लगता है कि यह सारी चीजे करके आप विपक्ष को या independent media को या असहज सवालों को दबा दीजेगा तो सच छुपाय नहीं छुपता है यह अपने आप में एक बात है मुझे ऐसा लगता है कि सरकार की समस्या ही यह है कि कोई सवाल ना पूछे क्या सरकार यह जवाब दे सकती है कि भारतिये जनता पार्टी 18,000 फेक ट्विटर अकाउंट को क्यों हंडिल करती है क्या सरकार यह बात दे सकती है कि एक ही IP अड्रेस से 23 वेबसाइट तमाम फेस्बुक पेज भाजपा के क्यों चलते है जो सीमिंगली इंडिपेंडेंट है लेकिन आक्चली प्रचार प्रसार प्रपगेंडा भाजपा का फेलाते है अगर आप फेक न्यूस पर क्राकडाउन कर रहे है तो सबसे पहले तो भारतिये जन्ता पार्टी के फेक न्यूस तंत्र पर क्राकडाउन करिये क्योंकि जो क्राकडाउन करने का काम Ministry of Electronics and Information Technology ने IT Amendment Rule notify करके किया है वो सिर्फ और सिर्फ इस आशे से किया गया है कि जो लोग सवाल पूछ रहे हैं वो डर के भंका के उनको घर बठाया जा सके आप एक व्यक्ति को चुप करा दीजेगा आप दो व्यक्ति को चुप करा दीजेगा लेकिर आज तो जनता खड़े होकर पूछ रही है कि ये सरकार, Modiji जी और उनके सारा तंत्र आज अडानी को बचाने पर क्यों तुला हुआ है आपके सवालों का स्वागत है if I may just make a quick statement in English on this the IT Amendment Rules have been notified by the Ministry of Electronics and Information Technology as of two days back it's bizarre because these rules were put up for consultation in January it now says that fake news against the central government will be checked by a unit of the government itself so the government is the propagator the author, the originator and the factory of fake news operators and which is why the question is is the government willing to discuss issues that really matter a budget session has just gotten over the Adani scam the Chinese occupation unemployment, high prices income inequality continue to be the raging issues of our times what you did you first sent police and marshals to silence the MPs you cancelled Rahul Gandhi's membership and you believe that he is not going to talk after that you believe that because you will suppress large sections of media you can do that to independent digital platforms as well you are trying to control this is nothing but censorship and control of the world wide web and every stakeholder is up against it the social media platforms are against it the users are against it the media houses are against it you read the statement of your own body the press council of India and you will figure out how draconian these rules are and how everything is being done to suppress the truth to suppress the press this violates India's constitution this violates freedom of speech and expression and more than anything else it violates the IT Act of 2000 which is the mother law under which these amendments are being made the uncomfortable questions the uncomfortable truth baffles this government they are on the back foot and which is why they are now trying to control the world wide web there have been numerous instances of a news coming being called out as fake news by the government and then turning out to be true whether it was unemployment at a 45 year high whether it was Aadhaar being made mandatory for children whether it was the Galwan clashes and then of course the supreme sacrifice of our soldiers any issue whether it was railway privatization whether it was Chinese app being banned everything so far has had a pattern everything which is uncomfortable to the government will be called out as fake news and then the same government will go and act in accordance with the news item so these are this is a very baffling pattern this should worry every Indian because this is nothing but seizure control and censorship of the world wide web and I will only end by saying that if you are really serious about fake news will you act against